Hare Krishna, सभी का स्वागत है। Hare Krishna, सभी लोग बोले Hare Krishna,
Hare Krishna Hare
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 Krishna माता जी
Krishna
Krishna.
प्रणाम, Hare Krishna.
Hare Krishna.
दंडवत प्रणाम प्रभु।
Hare.
प्रभु मैं आपको वो बना देती हूँ को होस्ट।
तो
Hare Krishna. तो
এখন?
आ, आज हम सोलहवां अध्याय देखने जा रहे हैं। आ, कल तक हमने जो जो देखा, कल का अध्याय था पंद्रहवां अध्याय, पुरुषोत्तम योग, बहुत ही सुंदर अध्याय है ना। आप लोगों को भी बहुत अच्छा लगा होगा, मुझे आशा है। उसमें हमने देखा था किस प्रकार भौतिक जगत की तुलना एक अश्वत्थ वृक्ष के प्रतिबिंब से की गई थी, है ना। एक अश्वत्थ वृक्ष, सपोज एक सरोवर के किनारे एक बड़ा सा वृक्ष है और उसका जब प्रतिबिंब पानी में हम देखते हैं तब ऐसा लगता है कि जैसे जड़ें ऊपर की ओर है और शाखाएं वगैरह नीचे की ओर है। तो उसी प्रकार ये हमारा भौतिक जगत भी वास्तविक आध्यात्मिक जगत का प्रतिबिंब स्वरूप है। और ये प्रतिबिंब किसमें आता है, उसका मीडियम क्या है, माध्यम क्या है। जैसे जल ये माध्यम है सरोवर में प्रतिबिंब आने का, वैसे आध्यात्मिक जगत का प्रतिबिंब, ये भौतिक जगत निर्माण होने के पीछे कुछ मीडियम है। तो वो क्या है, वो माध्यम क्या है, वो है हमारी इच्छाएं। हम्म, तो इच्छाएं तो कभी खत्म नहीं होती, लेकिन हाँ, सभी इच्छाओं को हम भगवान Krishna की ओर अगर मोड़ दे तो हम ये भौतिक जगत से आध्यात्मिक जगत का डिस्टेंस जो है वो लांघ सकते हैं, है ना। तो ये इच्छाओं का जो है उसको, उनको हमको डोवटेल करना पड़ेगा, यानी उस डायरेक्शन में देना पड़ेगा कि हम केवल इच्छा करें तो Krishna को प्रसन्न करने की, है ना। उसी डायरेक्शन में हमारी सारी एक्शंस हो, उसी डायरेक्शन में हमारे सारे विचार हो, इच्छाएं हो, तब फिर क्या हो जाएगा कि ये अंतर जो है आध्यात्मिक और भौतिक जगत का हम जल्दी से पार कर सकेंगे और आध्यात्मिक जगत में पहुंच सकेंगे। अ, फिर हमने देखा था कि किस प्रकार भगवान ने वर्णन किया है कि वो अश्वत्थ वृक्ष के जो पत्ते हैं वो vedic स्तोत्र है, है ना, उसमें लगे हुए फल है वो धर्म अर्थ काम मोक्ष है, है ना। और ऊपर ब्रह्मा जी है, उनके नीचे देवता लोग हैं, उनके नीचे यक्ष किन्नर वगैरह है, यक्ष गंधर्व किन्नर वगैरह, और उनके नीचे मानव है। मानवों में भी सत्वगुणी ऊपर, फिर रजोगुणी, फिर तमोगुणी, और फिर नीचे सारी पशु योनियां। इस प्रकार से इस भौतिक जगत का निर्माण हुआ है।
तो जो कुछ आध्यात्मिक जगत में है वो सब भौतिक जगत में है, लेकिन वो है परवर्टेड उसका स्वरूप, यानी विकृत स्वरूप में है एक प्रकार से। तो हर जो कुछ भी है वहां पर, तो वो यहाँ पर भी है। तो इस प्रकार से हमने ये भौतिक संसार की रचना देखी। फिर भगवान ने बोला है कि ये इतना विशाल है वृक्ष कि उसका आदि मध्य अंत कुछ भी दिखाई नहीं देता। तो फिर हमको इससे निकलने का रास्ता क्या है? असंग शस्त्रेण दृढ़ेन छित्वा, है ना, अनासक्ति के शस्त्र से इस पेड़ को काटो और बाहर निकलो। बाहर निकल के क्या करना है? हमको ऐसे स्थान की खोज करना है जहां जाने के बाद हमको वापस न लौटना पड़े। और ऐसा स्थान कौन सा है? ये है ये परम धाम, भगवान का धाम है। तद्धाम परमम मम भगवान ने बोला है, है ना। फिर भगवान ने बताया है कि ममैवांशो जीव लोके, कि सारे जीव मेरे अंश है। हम्म, सारे ही जीव यानी हम सभी लोग भगवान के अंश है। और फिर आगे बताया है कि किस प्रकार दो प्रकार के जीव होते हैं, हम्म, क्षर और अक्षर, है ना। तो जो भी भौतिक भौतिक जगत में जीव है वो सारे क्षर है जिनका पतन हो, हो, होता रहता है, और जो अक्षर है वो सब आध्यात्मिक जगत के जीव है। लेकिन भगवान बोलते कि इन दोनों से भी परे एक और है, वो मैं हूँ जो सर्वोत्कृष्ट हूँ, इसलिए मुझे पुरुषोत्तम कहा जाता है। हम्म फिर बीच में भगवान ने ये भी बताया कि भगवान क्या क्या करते हैं हमारे लिए, क्या करते हैं। सारे ग्रहों तारों को वो अपनी अपनी कक्षा में स्थित रखते हैं, हाँ, नहीं तो आपस में टकराएंगे और फिर विनाश हो सकता है, है ना। तो अपने अपनी कक्षा में स्थिर रखते हैं। फिर हमारे उदर में बैठ करके वैश्वानर बन के हमारे जो भी हम खाते हैं चार प्रकार के अन्न, उनको प्राण और अपान वायु के प्राण वायु के माध्यम से उनको पचाने का कार्य करते हैं। और फिर क्या करते हैं, जैसे सूर्य चंद्रमा के प्रकाश से सारे वनस्पतियों का पोषण करते हैं। हम्म और क्या क्या करते हैं, तो वो सर्वस्य चाहम हृदि सन्निविष्टो मत्त स्मृति ज्ञान ज्ञानम अपोहनंच, यानी मैं सबके हृदय में बैठ करके उनको स्मृति ज्ञान और विस्मृति देता हूँ। तो कितना बड़ा काम, सब काम भगवान कर रहे हैं हमारे लिए। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि वे हमसे बहुत प्रेम करते हैं, क्योंकि हम उनके अंश है, उनके ही बच्चे हैं हम लोग, है ना। तो ये सब कुछ हमारे लिए भगवान करते हैं। और चाहते क्या है? केवल ये चाहते कि हम उनसे प्रेम करें, प्रेम का रिश्ता बनाए और आध्यात्मिक जगत में जाए जहां पर हमारा परम धाम है, है ना। तो ऐसी सुंदर बातें हमने पंद्रहवें अध्याय में देखी थी, ठीक है। तो आज हम सोलहवां अध्याय करने जा रहे हैं। मैं शेयर करती हूँ और फिर मंगलाचरण करूंगी।
Hare Krishna. अच्छा, सबसे पहले मुझे ये बताएं कि आप में से कितने लोग, Hare Krishna, अब आप में से कितने लोग एक माला जप करने लग गए हैं, ये मुझे बताएं पहले, हैंड रेज करके बताएं।
Hare Krishna.
जो जो करते हैं ना, तो हैंड रेज करके बताएं। मे, मेरी अपेक्षा है सब लोग हैंड रेज करेंगे। अभी तो दो ही हुए हैं। सुधीर प्रभु आप तो पुराने हैं। <laughs> चलिए ठीक है, और कौन कौन है? जल्दी जल्दी प्लीज। एक माला जप, मैं ज्यादा तो नहीं बोल रही, एक माला जप कौन कौन कर रहा है?
माता जी अगर एक से ज्यादा कर रहे हैं तो रेज रखे हैंड।
हाँ हाँ बिल्कुल, कम से कम एक माला।
ठीक है।
<laughs> Hare Krishna माता जी।
हाँ, Hare Krishna माता जी।
तो कम से कम एक माला जो कर रहे हैं वो सभी लोग हैंड रेस करें। बहुत कम लोग हैं। हम्म, सब लोग करें प्लीज। कोई नहीं कर रहा है, इतने दिन हो गए, आज का सोलवा दिन है और एक माला जप करिए, ये मैं पहले दिन से बोल रही हूँ और इतने कम लोग कर रहे हैं। अच्छी बात नहीं है ये तो। हम्म, सभी लोग एक माला चालू कर दीजिए आज ही से। हाँ, देखिए आपके जीवन में बहुत अच्छा परिवर्तन आएगा, बिल्कुल गारंटीड है।
माता जी माता जी
Hare Krishna जी। शारदा माता जी आप कुछ बोलना चाह रहे क्या?
माता जी मैं करती हूँ माला।
वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। अ, और कोई नहीं है, बस इतने ही, तीन ही लोगों का हैंड रेज्ड है। चलिए कोई बात नहीं, लेकिन मेरी फिर से आप लोगों से बहुत नम्र विनती है, आप लोग एक माला जप कम से कम करना चालू कर दीजिए। देखिए आपके जीवन में कितना परिवर्तन आता, देखिए आपके स्वभाव में कितना बदल हो जाता है। हम्म, तो जरा अच्छी बातें अपनाइए तो जीवन अच्छा हो जाता है। भगवत गीता का ये हम जो भगवत गीता के माध्यम से ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं, थोड़ा बहुत जो कुछ है, तो कम से कम उसको थोड़ा तो भी हमारे जीवन में उतारेंगे ना, तो हमारा जीवन बहुत सफल हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा करके तो भी हमने बढ़ाना है। तो मेरी फिर से सबसे रिक्वेस्ट है कि एक माला जप कम से कम चालू करें। ठीक है, चलिए तो आज का सोलवा अध्याय है, इसका नाम है दैव असुर साधन विभाग योग। हैंड्स डाउन कर सकते हैं सब लोग। तो दैव असुर साधन विभाग योग अर्थात दैवी और असुरी स्वभाव, इसके बारे में हम जानने वाले हैं।
मैं पहले मंगलाचरण कर लेती हूँ। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सह गणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सह गणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे Krishna करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत श्री राधाकांत नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। नमो विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामी इति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषाय शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री Krishna चैतन्य प्रभो नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama Ram Rama Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama Ram Rama Hare Hare. Hare Krishna सभी को।
Hare Krishna माता जी, Hare Krishna.
Hare
Hare.
Hare Krishna माता जी, Hare Krishna.
Hare Krishna.
तो चलिए हम देखते हैं दैव असुर साधन विभाग योग, अर्थात दैवी और असुरी स्वभाव। अब यहाँ पर हमको स्वभाव तो मालूम होने वाले हैं, दैवी और असुरी स्वभाव पता लगने वाले हैं हमको, लेकिन ये हमने दूसरों के ऊपर, दूसरों का एनालिसिस करने में हमने बर्बाद नहीं करना है, ये हमको सेल्फ एनालिसिस के लिए इसका उपयोग करना है, है ना। अपने अंदर के दुर्गुण हमको इस ज्ञान के माध्यम से पहचानना है। हम करते क्या है, कुछ ज्ञान मिला उसको तुरंत अप्लाई करेंगे दूसरों पर। अरे वो तो ऐसा करता है, बड़ा तिलक लगाता है, लेकिन उसके आचार विचार ऐसे हैं। हमको दूसरों का नहीं करना है एनालिसिस, हमको खुद का करना है, हमको खुद में इम्प्रूवमेंट करना है, है ना। ठीक है, तो चलिए हम देखते हैं दैवी और असुरी स्वभाव के बारे में भगवान क्या बताने जा रहे हैं। श्री भगवानुवाच अभयं सत्त्वसंशुद्धिर् ज्ञानयोग व्यवस्थितिः दानं दमश्च यज्ञश्च स्वाध्यायस्तप आर्जवम् अहिंसा सत्यमक्रोध त्यागः शान्तिरपैशुनं दया भूतेष्वलोलुप्त्वं मार्दवं ह्रीरचापलं तेजः क्षमा धृतिः शौचम् अद्रोहो नातिमानिता भवन्ति संपदं दैवीम् अभिजातस्य भारत। अब इतने सारे गुण बता दिए भगवान ने। किसके गुण है ये? ये दैवी गुण है, है ना। भवन्ति संपदम दैवीम अभिजातस्य भारत। तो ये दैवी गुण है, अच्छे गुण है जो देवताओं में रहते हैं, है ना, ऐसे गुण है ये। तो भगवान ने कहा, हे भरत पुत्र, निर्भयता, आत्मशुद्धि, आध्यात्मिक ज्ञान का अनुशीलन, दान, आत्मसंयम, यज्ञ परायणता, वेदाध्ययन, तपस्या, सरलता, अहिंसा, सत्यता, क्रोध विहीनता, त्याग, शांति, छिद्रान्वेषण में अरुचि, समस्त जीवों पर करुणा, लोभ विहीनता, भद्रता, लज्जा, संकल्प, तेज, क्षमा, धैर्य, पवित्रता, ईर्ष्या तथा सम्मान की अभिलाषा से मुक्ति, ये सारे दिव्य गुण हैं जो दैवी प्रकृति से संपन्न देवतुल्य पुरुषों में पाए जाते हैं। ठीक है, तो इतने सारे गुण बताए हैं भगवान ने। सबसे पहला गुण कौन सा बताया है? निर्भयता। हाँ, तो ये निर्भयता, कोई भी चीज का मन में जो हमको डर सताता है, अरे ऐसा हो जाएगा, अरे वो मुझे ऐसा कर लेगा, या अरे पता नहीं मेरा पैसा डूब जाएगा, अनेक प्रकार का भय हमारे मन में छुपा रहता है। तो सबसे पहला दैवी गुण भगवान ने बताया है वो निर्भयता। अब हम निर्भय कब हो सकते हैं? जब हम पूर्णतः भगवान पर निर्भर रहते हैं, पूरी तरह से भगवान पर निर्भर, है ना।
राखे krishna मारे के, मारे krishna राखे के, ये भाव जब मन में रहेगा कि जब मेरा रक्षण भगवान krishna करेंगे तो मुझे कौन मार सकता है, और भगवान krishna ही मुझे मारना चाहेंगे तो मेरा रक्षण कौन कर सकता है। इस भाव से अगर हम, ये भाव को अगर हम अपनाएंगे तब हमारे मन में निर्ध-, निर्भयता आएगी, ठीक है। और निर्भयता ये सबसे आ, मतलब प्रमुख गुण होता है सन्यासियों का। जो संन्यास आश्रम ग्रहण करते हैं उनमें ये गुण प्रमुख होना ही चाहिए। हाँ, फिर आत्मशुद्धि, हाँ, सारे कल्मषों से मुक्ति, काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर, है ना, हमको ऐसे ग्रसित करते हैं, तो ये सारे कल्मषों से हमारी शुद्धि। और फिर आध्यात्मिक ज्ञान का अनुशीलन, ये कौन करता है? आत्मशुद्धि तो सभी के लिए आवश्यक है, सभी वर्णों के लिए, है ना। चार वर्ण हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वै, सॉरी, मैं आश्रमों की बात करना चाह रही हूँ। चार आश्रम है, कौन से कौन से? ब्रह्मचारी आश्रम, फिर गृहस्थाश्रम, फिर वानप्रस्थाश्रम और फिर संन्यास आश्रम। तो इस प्रकार चार आश्रम है और चार वर्ण भी है। तो चार वर्ण और चार आश्रम अपने अपने जो योग्यता है, जो मर्यादा है, उसके अनुसार उन्होंने आचरण अगर रखा तो निश्चित रूप से वो सभी आत्मशुद्धि की ओर या भगवत धाम की ओर और भगवत प्राप्ति की ओर निश्चित रूप से उनका प्रस्थान हो सकता है, क्योंकि भगवान ने ये सब बनाए हैं। चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टम, भगवान ने बताया ना कि ये चातुर्वर्ण जो है उसका मैंने निर्माण किया है। तो ऐसे ही ये चार वर्ण और चार आश्रम, उनमें कौन से कौन से गुण की प्रमुखता होनी चाहिए, ये हम यहाँ पर देखने वाले हैं। निर्भयता हुआ सन्यासियों के लिए, आत्मशुद्धि तो सभी के लिए, आध्यात्मिक ज्ञान का अनुशीलन ये ब्रह्मचारी आश्रम के लिए बहुत ही आवश्यक है, है ना। तो ब्रह्मचारी जो पहले लोग जाते थे गुरुकुल में जाकर के आ, मतलब ज्ञान प्राप्त करते थे, तो उनके लिए ये आध्यात्मिक ज्ञान का अनुशीलन ये एक प्रमुख गुण होता है। दान, दान ये गृहस्थ आश्रम के व्यक्ति के लिए दान अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि देखिए जो गृहस्थाश्रम में है केवल वही एक्चुअली अर्थार्जन करता है, बाकी ब्रह्मचर्य आश्रम वाले नहीं करेंगे, है ना, वो तो सीख रहे हैं, उनका अर्थार्जन कुछ नहीं है, आ, पैसा नहीं कमाते हैं। फिर वानप्रस्थाश्रम जो है वो भी तीर्थ यात्रा पर निकले हुए लोग हैं, तो वो भी अर्थार्जन नहीं करते हैं। और सन्यासी, सन्यासी तो बिल्कुल भी नहीं करते हैं, पूरी तरह से समाज पर ही निर्भर रहते हैं। तो ये चारों आश्रमों में केवल अर्थार्जन करने वाला आश्रम है गृहस्थाश्रम। तो उनके द्वारा दिए गए दान पर ही ये तीनों आश्रमों का आ, आ, मतलब तीनों आश्रम उस पर ही डिपेंड करते हैं। इसलिए दान ये गृहस्थाश्रम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। वे दान नहीं देंगे तो समाज का जो योग्य स्ट्रक्चर है वो नहीं रहेगा, है ना। तो दान गृहस्थाश्रम के लिए आवश्यक है, उन्होंने करना ही चाहिए दान। फिर आत्मसंयम, ये भी गृहस्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वैसे सभी के लिए है, लेकिन बाकी सब लोग जैसे ब्रह्मचारी और वानप्रस्थ और संन्यासाश्रम वाले वैसे ही इंद्रिय तृप्ति के साधनों से दूर रहते ही है, तो उनको आत्मसंयम उतना कठिन नहीं है। लेकिन गृहस्थ कैसा है, वो इंद्रिय तृप्ति के साधनों के साथ रहता है और तब उसको आत्मसंयम रखना अत्यंत आवश्यक है। हाँ, तो ये आत्मसंयम, ये गुण गृहस्थाश्रम में उसका अनुपालन करना बहुत आवश्यक हो जाता है। फिर यज्ञ परायणता, हम्म, यज्ञ परायणता मतलब सारे ही कर्म भगवान को अर्पित करते हुए और ऐसे करना है। वेदाध्ययन, ये भी ब्रह्मचारी आश्रम के लिए है। तपस्या, तपस्या किसके लिए? संन्यास आश्रम के लिए तपस्या करनी है। सरलता ये सभी के लिए है। सरलता यानी अंदर बाहर अलग अलग भावना रहे, जो व्यवहार है हमारा स्वच्छ रहे, ट्रांसपेरेंट जिसको बोलते हैं, कपट ना रहे मन में, तो वो सरलता। अहिंसा, अहिंसा सभी के लिए है, लेकिन अहिंसा का मतलब केवल शारीरिक हानि पहुंचाना नहीं है, बल्कि मानसिक रूप से भी किसी को तकलीफ देना या विशेष रूप से किसी के आध्यात्मिक प्रगति में बाधा बनना, ये हिंसा है। तो इसलिए कोई भी प्रकार की हिंसा हमसे न हो, ये एक दैवी गुण है। सत्यता, क्रोध विहीनता, त्याग, शांति, ये सारे गुण सब में आवश्यक है, है ना, अच्छे गुण है ये। और छिद्रान्वेषण में अरुचि, दूसरों के हम लोग कमियां ढूंढने में बड़े एक्सपर्ट होते हैं। हाँ, उनका दूसरों की शर्ट पर इतना सा भी दाग हमको बड़े जल्दी दिख जाता है, और हमारे शर्ट पर लगा हुआ बड़ा से बड़ा दाग वो उधर ध्यान नहीं जाता। हम्म, तो ये दूसरों की त्रुटियां निकालना, दूसरों के बारे में बुरा बोलना, अरे वो उसने तो ऐसा कर दिया, अरे उसकी तो आ, मतलब जो भी कुछ गलत बातें हैं, दूसरों की कमियां ढूंढना, अरे उसको देखो कितना गुस्सा आता है, भाई तुम अपने गुस्से को देखो पहले, हैं, तुम कितने बार गुस्सा होते हो। दूसरों का एनालिसिस करने की हमको जरूरत नहीं है, हमने अपने आप में आ, सुधार करना है, वो आवश्यक है, लेकिन हम दूसरों का देखते हैं सब। तो छिद्रान्वेषण में अरुचि, ये भी एक दैवी गुण है। समस्त जीवों पर करुणा, लोभ विहीनता, भद्रता, है ना, सभ्यता यानी भद्रता, लज्जा, संकल्प, तेज, क्षमा, धैर्य, पवित्रता, ईर्ष्या तथा सम्मान की अभिलाषा से मुक्ति, है, कि कोई मेरा मान सम्मान करे, मुझे बहुत अच्छा बोले, ये सब की अभिलाषा से मुक्ति, ये सारे दिव्य गुण हैं जो दैवी प्रकृति से संपन्न देवतुल्य पुरुषों में पाए जाते हैं। ठीक है, तो इतने सारे गुण भगवान ने बता दिए हैं।
ये सारे बहुत अच्छे दैवी गुण हैं। तो prabhupada जी बोलते हैं, श्रीला prabhupada की जय। छंद 16.1 से 3 में उल्लेखित ये सभी 26 गुण पारलौकिक है। हाँ, पारलौकिक यानी भूतल के नहीं या दिव्य गुण है। वर्णाश्रम धर्म के अनुसार इनका आचरण होना चाहिए। उन्हें सामाजिक और व्यावसायिक की विभिन्न परिस्थितियों के अनुसार विकसित किया जाना चाहिए। उद्देश्य यह है कि भले ही भौतिक परिस्थितियां दयनीय हो, यदि इन गुणों का अभ्यास पुरुषों के सभी वर्गों द्वारा किया जाए तो धीरे धीरे पारलौकिक बोध के उच्चतम मंच तक उठना संभव है। तो ये 26 गुण है दैवी गुण। हम्म। और आ, मतलब जो परिस्थिति होती है तो उसके अनुसार उनको अपना व्यवहार उत्तम से उत्तम रीति से करना चाहिए। ठीक है, तो ये आ, गुण बताए हैं 26 गुण। अब यहाँ से भगवान हमको आ, आसुरी गुण बताना चालू कर रहे हैं। दंभो दर्पोऽभिमानश्च क्रोधः पारुष्यमेव च अज्ञानं चाभिजातस्य पार्थ संपदमासुरीम। हे पृथा पुत्र, दंभ, दर्प, अभिमान, क्रोध, कठोरता तथा अज्ञान, ये सारे आसुरी स्वभाव वालों के गुण हैं। हम्म, तो ये दंभ, दर्प, अभिमान बहुत पास पास के लगते हैं ये, है ना। इनमें फर्क क्या है ये भी prabhupada जी ने बताया हुआ है। तो दंभ जो है वो जनरली अपने आध्यात्मिक क्रियाशीलता या आध्यात्मिक प्रगति के बारे में बखान करना है। हाँ, दर्प अभी फिर दर्प भी है अपनी आ, मतलब मेरा कुल कितना श्रेष्ठ है, मेरी पढ़ाई कितनी श्रेष्ठ है, है ना, ज्ञान श्रेष्ठ है, उसके बारे में दर्प कहा जाता है। और अभिमान अन्य भौतिक चीजों की, की पोजीशन के बारे में अभिमान, अहंकार, है ना। तो ये ये दंभ, दर्प, अभिमान, क्रोध, क्रोध तो हमको पता है बुराई है ही है। हाँ, सबको कुछ कुछ लोग इसको जस्टिफाई भी करते हैं कि अरे नहीं, क्रोध नहीं आएगा तो कैसे हम जी नहीं सकते, हमको हमारे, मैं बॉस हूँ ऑफिस का तो मुझे क्रोध करना ही पड़ता है। क्रोध कोई कोई जगह पर आवश्यक हो जाता है, खास करके जब हमारे भगवान का कोई अपमान करता है या कोई हमारे Guru का अपमान करता है, तब क्रोध जस्टिफाइबल है, लेकिन अन्यथा क्रोध वैसे जस्टिफाइबल नहीं है। हाँ, आपको काम करवाना है तो व्यावहारिक रूप से आप क्रोध करें, लेकिन उस व्यक्ति को आप नीचा मत ना दिखाएं, है ना। काम के संबंधी आप उसको डांट ले, लेकिन ऐसा नहीं कि उसका आत्मसम्मान आप वो कर रहे हैं, आप उसको इतना कठोर बोल रहे हैं कि उसको अपने में ग्लानि होने लग जाए, कि वो अपने आप को नीचा समझने लग जाए, ये नहीं करना है, है ना। तो क्रोध की हमने लिमिट एक रख देनी चाहिए कि हाँ, ऊपरी तौर पर तो हमको, व्यावहारिक तौर पर तो हमको क्रोध करना पड़ेगा, लेकिन वो काम से काम रखिए, कभी उसका इस प्रकार से अपमान न करे कि वो अपन उसको वो हिंसा में आ जाएगा, नहीं तो, है ना। आप किसी को इस प्रकार से बोलेंगे कि लताड़ रहे हैं, डांट रहे हैं कि वो अपना आत्मसम्मान ही खो दे, वैसा नहीं करना चाहिए। तो क्रोध केवल, हाँ, क्रोध आता है भगवान का कोई अपमान करे और गुरु का अपमान करे तब हमको जरूर क्रोध आना चाहिए। हम्म, कठोरता है ना, यानी करुणता, कारुण्य उसमें है ही नहीं, कठोर है व्यक्ति। और अज्ञान, हाँ, अज्ञान के अंधकार में जो फंसे रहते हैं, ये सारे असुरी स्वभाव वालों के गुण हैं। हम्म। दैवी संपद विमोक्षाय निबंधायासुरी मता माशुचः संपदं दैवीं अभिजातोऽसि पांडव। दिव्य गुण मोक्ष के लिए अनुकूल है और आसुरी गुण बंधन दिलाने के लिए है। हे पांडुपुत्र, तुम चिंता मत करो क्योंकि तुम दैवी गुणों से युक्त होकर जन्मे हो। हम्म, तो क्या बोल रहे हैं कि तुमको चिंता करने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि परिस्थिति कैसी है, युद्ध की परिस्थिति है, और arjun को युद्ध करने के लिए बार-बार बोल रहे हैं krishna, है ना, उठो और युद्ध करो। तो भगवान उनको आश्वासित कर रहे हैं कि ऐसा मत सोचो कि तुम युद्ध करने वाले हो। युद्ध में एक प्रकार से क्रोधित होना आवश्यक होता है, उसके बिना उसके शस्त्र ही नहीं चलेंगे। तो वो क्रोध अलग है, क्योंकि तुम अपना क्षत्रिय धर्म निभाने के लिए तुम्हारे अंदर क्रोध जागृत कर रहे हो या तुमको कठोर बनना पड़ रहा है, लेकिन भगवान उनको आश्वस्त कर रहे हैं कि तुम चिंता मत करो, हम्म, क्योंकि तुम दैवी गुणों से युक्त होकर जन्मे हो, इसलिए ये युद्ध भी तुमको आसुरी की श्रेणी में नहीं ले जाएगा। तुम दैवी गुणों से ही संपन्न, ऐसे ही तुम जन्मे हो। तो दैवी गुणों से युक्त होकर जन्मे हो, इसके पीछे एक और भी बहुत महत्वपूर्ण बात भगवान बताते हैं कि देखिए, हम पर जो मनुष्य का जन्म लिया है तो हम हम पर अनेक अनेक संस्कार होना चाहिए। समाज के समाज में रहना है हमको, समाज में उच्च तरीके का <clears throat> जीवन अगर व्यतीत करना है तो हम पर अलग-अलग संस्कार होने आवश्यक होते हैं। तो सबसे पहला संस्कार किसी जीव पर होता है वो जब वो माता के गर्भ में रहता है ना, तभी होता है, उसको बोलते हैं गर्भदान संस्कार। तो जब ये गर्भदान संस्कार होता है, अर्थात जब जीव गर्भ में आने के पहले ही वो इतना शुद्धिकरण कर लेते हैं अपना, माता पिता दोनों भी अपना मन से तन से इतना शुद्धिकरण कर लेते हैं और तब जाकर के उस जीव को आमंत्रित करते हैं कि मेरे परिवार में आओ, मेरे गर्भ में आओ और इस परिवार को चलाओ। इस प्रकार से जब उस जीव का आवाहन करते हैं, है ना, गर्भदान संस्कार के बाद, तब वो कैसे गुणों से युक्त होकर आता है? दैवी गुण उसमें जन्मजात ही आ जाते हैं। तो इसलिए भगवान बोल रहे हैं तुम चिंता मत करो हे arjun, क्योंकि तुम तो दैवी गुणों से युक्त होकर जन्मे हो। द्वौ भूत सर्गो लोकेस्मिन् दैव आसुर एव च दैवो विस्तरशः प्रोक्त आसुरं पार्थ मे शृणु। हे पृथा पुत्र, इस संसार में सृजित प्राणी दो प्रकार के हैं, दैवी तथा आसुरी। मैं पहले ही विस्तार से तुम्हें दैवी गुण बतला चुका हूँ, अब मुझसे आसुरी गुणों के विषय में सुनो। हाँ, तो 26 दैवी गुण भगवान बतला चुके हैं, तो अब बोलते हैं कि अब मैं तुमको आसुरी गुणों के बारे में बताऊंगा। तो देखिए, एक ये दो पार्ट्स किए हैं, है ना, भगवान श्री krishna बैठे हैं और यहाँ पर नीचे दो पार्ट्स दिख रहे हैं। ये है दैवी गुणों से संपन्न और ये है आसुरी गुणों से संपन्न। ऐसे लोगों की श्रेणियां बताई है यहाँ पर। तो यहाँ पर साइंटिस्ट वगैरह को भी देखिए आसुरी में क्यों डाला है, क्योंकि वो भगवान के अस्तित्व को मानते ही नहीं है और ऐसे ऐसे कारनामे करने में, बोलिए शोध करने में अपने आप को ये करते हैं जो अल्टीमेटली विनाशकारी सिद्ध हो जाते हैं। तो ऐसी ऐसी चीजों में वे अपने आप को आ, मतलब बहुत श्रेष्ठ मानने लगते हैं ज्ञान में, लेकिन अल्टीमेटली जो भी वो करते हैं, जैसे एटम बम जिसने बनाया उसको तो वाह, उस समय नोबेल प्राइज भी मिला होगा, है ना, जो कुछ है मुझे पता नहीं, लेकिन उसको बहुत श्रेष्ठ माना गया, बाप रे ऐसा बनाया, लेकिन अल्टीमेटली वो क्या हुआ, इतना विनाशकारी सिद्ध हुआ, है ना। केवल प्राण नहीं गए, जो बचे हैं वो भी आ, मतलब हमेशा के लिए अपाहिज होकर के और हम, हमेशा के लिए कुछ ना कुछ समस्या लेकर के आ, जीवन जीते रहे। तो इस प्रकार का अत्यंत विनाशकारी ये है। और ये तो किसी को मारना या किसी का धन चुरा लेना, ये सब तो आसुरी श्रेणी में आता ही है। तो ये दो प्रकार के जीव, मनुष्य, खास करके मनुष्य दिखाए हैं जो कुछ दैवी गुणों से है, है ना। ये तो भगवान की प्रार्थना कर रहे हैं, ये ज्ञानी मतलब देख रहे हैं भगवान क्या है, मुझे जानने की उत्सुकता है, इस प्रकार से ये आर्त है, अनेक समस्याओं से घिरा हुआ है, है ना, तो वो भी भगवान की ओर जाने के लिए उत्सुक है। इस प्रकार से दैवी और आसुरी दो मनुष्यों के प्रकार बताए हैं।
प्रवृत्तिं च निवृत्तिं च जनान विदुरासुराः न शौचं नापि चाचारो न सत्यं तेषु विद्यते। जो आसुरी है वे यह नहीं जानते कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। उनमें न तो पवित्रता, न उचित आचरण और न ही सत्य पाया जाता है। ठीक है, तो कैसे लोग होते हैं आसुरी? उनमें ना तो पवित्रता है, है ना। जब कोई भी नशा करता है तो या गलत आचरण करता है तो उसकी पवित्रता नष्ट हो जाती है। तो पवित्रता भी नहीं है, आचरण भी अयोग्य है और सत्य तो है ही नहीं। इस प्रकार से ये लोग नहीं जानते हैं अपना जीवन बिताते हुए कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। जैसे यहाँ पर लोग नशा करने के लिए एकत्रित हुए हैं, उनको लोग लग रहा है मैं बहुत एंजॉय कर रहा हूँ, लेकिन उसका परिणाम कितना घातक होने वाला है ये वे नहीं जानते। इस प्रकार से क्या योग्य है मार्ग और क्या अयोग्य है वो नहीं जानते और इस प्रकार इंद्रिय सुख में बंधे रहते हैं। असत्यम अप्रतिष्ठम ते जगदाहुरनीश्वरम अपरस्पर संभूतम किमन्यत् काम हेतुकम। वे कहते हैं कि यह जगत मिथ्या है, इसका कोई आधार नहीं है और इसका नियमन किसी ईश्वर द्वारा नहीं होता। तो जो हमारे प्राउड साइंटिस्ट होते हैं ना, वो बोलते हैं ना ऐसे कि अरे कोई ईश्वर ईश्वर नहीं है, ये तो कुछ तो भी बहुत बड़ा बिग बैंग थियरी कुछ तो भी बताते हो कि बहुत बड़ा विस्फोट हुआ और फिर उससे पृथ्वी का निर्माण हुआ, पानी आया और फिर अपने आप जीव आ गए, है ना। यानी वो क्या बताते हैं कि पदार्थ पहले आया और पदार्थ से जीव निर्माण हुआ अपने आप। तो ये एकदम कितनी गलत धारणा है बताइए। कभी पदार्थ से जीव नहीं निर्माण हो सकता, जीव से पदार्थ निर्माण हो सकता है। जैसे जीवित व्यक्ति को पसीना आ सकता है, जैसे जीवित व्यक्ति के नाखून बड़े हो सकते हैं, लेकिन मृत शरीर कुछ हो सकता है? मृत शरीर को अपने आप पसीना आ सकता है? नहीं। उसके नाखून बड़े हो सकते हैं? नहीं, है ना। या उसके केश बड़े हो सकते हैं? नहीं। तो इस प्रकार जो साइंटिस्ट की थियरी है कि पदार्थ से जीव उत्पन्न हुआ होगा, तो ये हमारा जो vedic साहित्य है वो उसको बिल्कुल पूरी तरह से नकारता है। और लेकिन उनका ये है कि इस प्रकार वे किसी ईश्वर को नहीं मानते। हम्म, जगत आहुर अनीश्वरम, इस प्रकार उसका नियमन कोई भी ईश्वर नहीं करता, ऐसा उनका कहना रहता है। वो सोचते हैं जगत मिथ्या, बस हम मर गए, बस ये खत्म हो जाएगा, सब कुछ खत्म हो जाएगा, कुछ नहीं बचेगा।
ऐसा नहीं है, जीव कभी खत्म होता ही नहीं, अविनाशी है जीव का स्वरूप, एक योनि से दूसरे योनि में जाता रहता है। हाँ, और जब अल्टीमेटली उसको मनुष्य जन्म मिलने के बाद जब उसको अपना ध्येय, अपना लक्ष्य जब उसको ज्ञात होता है और उस दृष्टि से वो कार्य करता है, तो धीरे धीरे करके वो इस भौतिक जगत को छोड़कर आध्यात्मिक जगत में जाता है, लेकिन उसका विनाश नहीं होता, जीव का कभी अंत नहीं होता। तो ऐसे ही जगत का भी अंत नहीं होता, वो प्रकट अप्रकट होते रहता है। लेकिन ये जो ईश्वर पर विश्वास नहीं करते वो लोग नहीं मानते हैं, है ना। उनका कहना है कि यह कामेच्छा से उत्पन्न होता है और काम के अतिरिक्त अन्य कोई कारण नहीं है। हम्म तो केवल कामेच्छा के कारण ही पूरा जगत चल रहा है, ऐसी उनकी धारणा है। ऐसे निष्कर्मों का अनुगमन करते हुए आसुरी लोग जिन्होंने आत्मज्ञान खो दिया है और जो, जो बुद्धिहीन है, ऐसे अनुपयोगी एवं भयावह कार्यों में प्रवृत्त होते हैं जो संसार का विनाश करने के लिए होता है, जैसे ये बॉम्ब की निर्मित। तो ऐसे लोगों को भी, साइंटिस्ट लोगों को भी भगवान कौन सी श्रेणी में ले रहे हैं? आसुरी लोगों की श्रेणी में ले रहे, क्योंकि वो मानव जाति के कल्याण की ओर काम नहीं कर रहे, वो विनाशकारी काम करने की ओर जा रहे हैं, है ना। तो ऐसे लोग आत्मज्ञान को खोए हुए रहते हैं। एक्चुअली वो बुद्धिहीन होते हैं, क्योंकि बुद्धि जब भगवान के आ, मतलब भगवान के रहस्यमय बोलिए, ये दिव्य बोलिए प्राकृत्य और उनकी लीलाएं और उन्होंने जो निर्माण किया है सृष्टि का, उसके बारे में जो बुद्धि जिज्ञासु हो वो असली बुद्धि है। ये तो क्या ईश्वर को मानते ही नहीं है। अब ये छोटा सा लॉजिक है कि जो कोई भी चीज बनती है तो उसके पीछे बनाने वाला होता है, है ना। घर में चाय बनती है तो कोई बनाने वाला है, चाय बनाने वाला। इतनी छोटी सी चीज भी अगर अपने आप से नहीं बन सकती तो फिर ये इतनी बड़ी सृष्टि जो इतने सुचारू रूप से चल रही है, बिल्कुल ठीक समय पर सूरज उगता है, चांद आता है, रोशनी देता है, सब कुछ इतने सुचारू रूप से चल रहा है, ये सृष्टि बनी है तो बनाने वाला है उसके पीछे। ये छोटी सी बात, लॉजिक ये लोग नहीं समझते, है ना, और ईश्वर के अस्तित्व को ही नकारते हैं। तो इसलिए उनको, चाहे वो साइंटिस्ट हो, चाहे कितना भी बड़ा काम करते हो, उनको भगवान ने बुद्धिहीन कहा है और असुरी कहा है। हम्म तो ये लोग अनुपयोगी एवं भयावह कार्यों में प्रवृत्त होते हैं और जो संसार का विनाश करने के लिए होता है।
कभी न संतुष्ट होने वाले काम का आश्रय लेकर तथा गर्व के मद एवं मिथ्या प्रतिष्ठा में डूबे हुए आसुरी लोग इस तरह मोहग्रस्त होकर सदैव क्षण भंगुर वस्तुओं के द्वारा अपवित्र कर्म का व्रत लिए रहते हैं। हम्म तो ऐसे लोग जो हमारे चार नियामक सिद्धांत है, कौन से कौन से? नशा नहीं करना है और जुआ नहीं खेलना है और आ, मतलब मांसाहार नहीं करना है और विवाह बाह्य संबंध नहीं रखना है। ये हमारे धर्म मतलब सनातन धर्म के चार मेन वो है नियामक सिद्धांत जिनको कहते हैं। तो इनको हमको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट पालना ही होता है, तब कहीं जाकर हम कुछ प्रगति की आशा कर सकते हैं। लेकिन ऐसे लोग जो आसुरी लोग हैं वो सब कुछ गलत करते हैं और उनको लगता है मुझे देखने वाला कौन है, मैं तो इतना श्रेष्ठ आदमी हूँ, मुझे कौन क्या टोकेगा, हाँ मैं जो मन में आए वो करूंगा, है ना। क्या बोलते हैं ना, जिंदगी मिले ना दोबारा तो इसमें सब कुछ कर लो, यानी सब बुरे काम कर लो। हाँ तो इस प्रकार से ये illicit sex, gambling, meat eating और इंटॉक्सिकेशन, है ना, यानी विवाह बाह्य संबंध और जुआ और मांसाहार और नशा करने में प्रवृत्त रहते हैं। तो ये सब आसुरी वृत्ति के लोग होते हैं। हुँ? और ऐसे लोग कैसे आ, काम कभी, कभी न संतुष्ट होने वाले काम का आश्रय लेकर, है ना, इंद्रिय तृप्ति की कोई सीमा नहीं रहती, लेकिन उसी का आश्रय लेकर जीना तो कुत्ते बिल्ली के समान जीना है, ठीक है। तथा गर्व के मद एवं मिथ्या प्रतिष्ठा में डूबे हुए आसुरी लोग, है ना, उनको बहुत अहंकार हो जाता है, मैं सर्वश्रेष्ठ, मैं बलवान, मैं सुखी, मैं जो चाहूं वो करूंगा। इस प्रकार से वे हमेशा अपवित्र कर्म का जैसे कि व्रत लिया है, है ना, अपवित्र कार्यों में वो डूबे रहते हैं। उनका विश्वास है कि इंद्रियों की तुष्टि ही मानव सभ्यता की मूल आवश्यकता है। इस प्रकार मरण काल तक उनको अपार चिंता होती रहती है। वे लाखों इच्छाओं के जाल में बंद कर तथा काम और क्रोध में लीन होकर इंद्रिय तृप्ति के लिए अवैध ढंग से धन संग्रह करते हैं। हम्म, तो इंद्रिय तृप्ति चाहिए तो उसके लिए धन चाहिए, तो किसी भी रास्ते से धन मिले वो जमा करेंगे। और क्योंकि उनकी इच्छाएं इतनी असीम रहती है, एक इच्छा पूरी हुई नहीं कि दस हाजिर और नई इच्छाएं, है ना। और मृत्यु के समय तक उनको ये चिंता रहती है कि मैंने इतना धन संग्रह किया है, अब इसकी रक्षा कौन करेगा, अरे मैंने उसको इतना कर्जा दिया है वो कौन वापस लेगा, यानी चिंताएं उनको अनंत रहती है। और ऐसी चिंता के बारे में सोचते हुए मृत्यु को प्राप्त करते हुए, है ना।
आसुरी व्यक्ति सोचता है आज मेरे पास इतना धन है और अपनी योजनाओं से मैं और अधिक धन कमाऊंगा। इस समय मेरे पास इतना है, किंतु भविष्य में यह बढ़कर और अधिक हो जाएगा। वह मेरा शत्रु हो, शत्रु है और मैंने उसे मार दिया है और मेरे अन्य शत्रु भी मार दिए जाएंगे। मैं सभी वस्तुओं का स्वामी हूँ, मैं भोक्ता हूँ, मैं सिद्ध शक्तिमान तथा सुखी हूँ, मैं सबसे धनवान व्यक्ति हूँ और मेरे आसपास मेरे कुलीन संबंधी है। कोई अन्य मेरे समान शक्तिमान तथा सुखी नहीं है। मैं यज्ञ करूंगा, दान दूंगा और इस तरह आनंद मनाऊंगा। इस प्रकार ऐसे व्यक्ति अज्ञानवश मोहग्रस्त होते रहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर उदाहरण किसका दिया है? हिरण्यकश्यपु। हिरण्यकश्यपु जो अपने आप को इतना सर्वश्रेष्ठ समझता था और इतना ताकत वाला था, तो वो अपने आप को भगवान समझने लगा था कि कोई भी भगवान की पूजा न करे, मेरी पूजा करे। इस प्रकार से उसके आदेश रहते थे। और एक शत्रु को मारा, अरे इसको मार दिया मैंने, उसको भी मार दूंगा मैं, बस यही योजनाएं उसकी चलती रहती है। तो यहाँ पर उदाहरण हिरण्यकश्यपु, कंस और रावण का दिया जा रहा है, है ना। तो ये हम सब देख सकते हैं कि ये कैसे बहुत अहंकारी हो गए थे और अपने आप को बहुत शक्तिमान और सुखी समझने लग गए थे और अपने मतलब इस प्रकार से उनको लगता था मैं वो लोग भी यज्ञ करते थे, दान देते थे, है ना, लेकिन थे तो आसुरी स्वभाव के, क्योंकि सब कुछ जो करते थे वो आत्मतुष्टि के लिए करते थे। हाँ? अनेक चित्त विभ्रांता मोह जाल समावृतः प्रसक्तः काम भोगेषु पतन्ति नरकेषु च। इस प्रकार अनेक चिंताओं से उद्विग्न होकर तथा मोह जाल में बंध कर वे इंद्रिय भोग में अत्यधिक आसक्त हो जाते हैं और नरक में गिरते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार वो चिंतित रहते हैं कि मेरा पैसा, फिर जब आप दूसरे शत्रु का नाश करोगे तो कोई ऐसा भी तो आएगा कि जो आपका नाश करेगा, तो वो भी एक प्रकार का भय ऐसे लोगों में बिल्कुल बना रहता है और चिंताएं लगी रहती है। और इस प्रकार वे इंद्रिय भोग में ज्यादा ही आसक्त होकर के नरक में गिर जाते हैं। हम्म। अहंकारं बलं दर्पं कामं क्रोधं च संश्रितः मामात्मा परदेहेषु प्रद्विषन्तोऽभ्यसूयकः। मिथ्या अहंकार, बल, दर्प, काम तथा क्रोध से मोहित होकर आसुरी व्यक्ति अपने शरीर में तथा अन्यों के शरीर में स्थित भगवान से ईर्ष्या और वास्तविक धर्म की निंदा करने लगता है। यहाँ पर किसका उदाहरण दिया जा रहा है? शिशुपाल, है ना। शिशुपाल जो बचपन से ही Krishna से बहुत ईर्ष्या करते थे और जब ये युधिष्ठिर महाराज ने राजसूय यज्ञ कराया, उसमें आद्य पूजा का मान जब Krishna को दिया, तब तो इनको शिशुपाल को एकदम बहुत ज्यादा क्रोध आया और वो कुछ भी बोलने लग गए Krishna के प्रति, है ना। Krishna जो स्वयं भगवान है उनके प्रति ये गलत गलत बातें बोलने लग गए। और फिर हुआ क्या कि Krishna ने सौ उनके अपराध तक उनको क्षमा किया, क्योंकि उन्होंने शिशुपाल की माता को, जो उनकी बुआ थी, तो उनको उन्होंने वचन दिया था कि ठीक है मैं इनके सौ अपराध मान माफ करूंगा, उसके बाद नहीं करूंगा। और तब जब इन, इनका बोलना चालू ही था, अपराध बढ़ते जा रहे थे, एक सौ एक वे अपराध पर भगवान ने अपना सुदर्शन चक्र निकाला और इनको खत्म किया। हाँ, और इस प्रकार इनका इनकी मृत्यु हो गई। तो ये कैसे है, मिथ्या अहंकार, बल, दर्प, यानी अपने आप को बहुत कुछ ऊंचा समझना, है ना। तो इस प्रकार से वे अपने अंदर के भी परमात्मा का अपमान करते हैं और दूसरों के अंदर के परमात्मा का भी। परमात्मा तो सभी देहों में है, हुँ? सभी के हृदय में वास करते हैं परमात्मा। तो इस प्रकार से ये लोग अपने आप को इतना श्रेष्ठ समझने लगते हैं कि उस परमात्मा का भी अपमान करते हैं। जो लोग ईर्ष्यालु तथा क्रूर है और नराधम है, उन्हें मैं निरंतर विभिन्न आसुरी योनियों में भवसागर में डालता रहता हूँ। हाँ, तो बार बार उनका जन्म मृत्यु का चक्कर चला रहता है। किनका? जो ईर्ष्यालु और क्रूर है, सॉरी, जो नराधम है। हाँ, नर, मानवों में, मनुष्यों में अधम है जो, उनको मैं बार बार भवसागर में डालता रहता हूँ। हे कुंती पुत्र, ऐसे व्यक्ति आसुरी योनि में बारंबार ग्रहण जन्म ग्रहण करते हुए कभी भी मुझ तक नहीं पहुंच पाते। वे धीरे धीरे अत्यंत अधम गति को प्राप्त होते हैं, है ना। तो ऐसे लोगों का पतन होते जाता है, हर जन्म में नीचे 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 जाते रहते हैं और इस प्रकार वो अत्यंत निचले स्तर तक जा, जाते हैं। अब ये बड़ी अच्छी इंफॉर्मेशन दे रहे भगवान। हाँ, ये ज्ञान हमको बहुत आवश्यक है सभी के लिए। त्रिविधम नरकस्येदं द्वारं नाशनमात्मनः कामः क्रोधस्तथा लोभास् तस्माद् एतत्त्रयं त्यजेत्। इस नरक के तीन द्वार हैं, कौन से कौन से? काम, क्रोध और लोभ। प्रत्येक बुद्धिमान व्यक्ति को चाहिए कि इन्हें त्याग दे, क्योंकि इनसे आत्मा का पतन होता है। हम्म, तो काम, क्रोध और लोभ, इनसे हमको हमेशा बहुत दूर रहना चाहिए, क्योंकि ये तो प्रत्यक्ष नरक के द्वार खो, खोलते हैं। हाँ, नरक के द्वार है ये, इनके इनसे हमको ले जाएगा, पतन की ओर ले जाएगा। इसलिए काम, क्रोध और लोभ, ये तीन चीजें आप लोग रट लीजिए और इनसे बचना है। ऐसे रोज सवेरे संकल्प करिए। हम्म, क्योंकि बुद्धिमान व्यक्ति को चाहिए कि इन्हें त्याग देना है, नहीं तो आत्मा का पतन हो जाएगा। हम्म। एतैर्विमुक्तः कौन्तेय तमोद्वारैर्स्त्रिभिर्नरः आचरत्यात्मनः श्रेयस् ततो याति परां गतिम्। हे कुंती पुत्र, जो व्यक्ति इन तीनों नरक द्वारों से बच पाता है वह आत्म साक्षात्कार के लिए कल्याणकारी कार्य करता है और इस प्रकार क्रमशः परम गति को प्राप्त होता है। हम्म, तो इन तीनों नरक के द्वारों से अगर हम बच गए तब फिर हम आत्मोन्नति कर सकते हैं। धीरे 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 एक एक सीढ़ी पार करते हुए हम, अ, क्रमशः हम भगवत प्राप्ति की ओर जा सकते हैं, है ना। यह शास्त्र विधिमुत्सृज्य वर्तते कामकारतः न स सिद्धिम अवाप्नोति न सुखम न पराम गतिम। जो शास्त्रों के आदेशों की अवहेलना, अवहेलना करता है और मनमाने ढंग से कार्य करता है उसे न तो सिद्धि और न ही परम गति, न सुख है। यहाँ पर ये दिख नहीं रहा है, उसे न तो सिद्धि न सुख न ही परम गति की प्राप्ति होती है। ठीक है, तो शास्त्रों के आदेशों की अवहेलना। अब हम बोलते हैं हमको तो शास्त्रों के आदेश क्या है ये पता ही नहीं है, तो आपको ऐसे चलेगा कि आपको गवर्नमेंट के आदेश पता ही नहीं है और आप उनको अवहेलना कर दे और गवर्नमेंट आपको माफ कर दे, ऐसा हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। फिर ये तो साक्षात भगवान के दिए हुए आदेश है। शास्त्र दिए किसने है? भगवान ने दिए। तो भगवान के आदेशों की अवहेलना अगर हम करेंगे, अनजाने ही सही, हमको पता नहीं है इसलिए ही सही, फिर भी सजा जो मिलनी है वो तो मिलेगी, है ना। जो उसका, अ, परिणाम है वो तो हमको भुगतना पड़ेगा। जैसे मुझे मालूम नहीं था यहाँ पर रेड सिग्नल, अ, नया लगा है और मुझे रेड सिग्नल दिखा नहीं और मैं थ्रू हो गई वो, म, अ, अ, सिग्नल से, तब क्या मुझे मालूम नहीं है, ये मेरा एक्सक्यूज तो नहीं बन सकता, है ना। मुझे तो जो फाइन होना है, जो पनिशमेंट मिलनी है वो तो मिल के रहेगी। और ये तो साक्षात भगवान के आदेश है, उनको हम जाने करो या अनजाने करो, उनको अगर नहीं माना हमने तो हमको निश्चित रूप से उसका परिणाम मिलेगा। हाँ, तो जो शास्त्रों के आदेशों की अवहेलना करता है और मनमाने ढंग से कार्य करता है उसे न तो सिद्धि न सुख न ही परम गति की प्राप्ति हो सकती है। हम्म। तस्मात् शास्त्रं प्रमाणं ते कार्याकार्य व्यवस्थितौ ज्ञात्वा शास्त्र विधानोक्तं कर्म कर्तुम इहार्हसि।
अतएव मनुष्य को यह जानना चाहिए कि शास्त्रों के विधान के अनुसार क्या कर्तव्य है और क्या अकर्तव्य है। उसे विधि विधानों को जानकर कर्म करना चाहिए जिससे वह क्रमशः ऊपर उठ सके। तो विधि विधानों को जानना चाहिए। कहाँ से जान सकते हैं हम? योग्य गुरु की शरण लेकर, है ना। गुरु हमें बतलाएंगे कि क्या कर्म योग्य है, क्या शास्त्रों के अनुसार कर्म है। और इस प्रकार जब हम गुरु की शरण लेंगे तब हम धीरे धीरे सब कुछ विधि विधानों को जान करके ऊपर की ओर अर्थात आध्यात्मिक जगत की ओर हमारा प्रोग्रेस होता रहेगा। तो यहाँ पर prabhupada जी के कुछ शब्द हैं। शास्त्रों में वे चार दोष नहीं पाए जाते जो बद्ध जीव में होते हैं। यानी हम जो बद्ध जीव है ना, हम में चार दोष हर एक में निश्चित रूप से रहते हैं। कौन से कौन से ही ये दोष? तो ये है अपूर्ण इंद्रिया। अपूर्ण इंद्रिया यानी कैसी कि हमको बहुत दूर का नहीं दिख सकता, है ना। एक आधे किलोमीटर दूर का भी हम चीज एकदम साफ वो भी हो, साफ क्लाइमेट हो, तब भी आधे किलोमीटर दूर क्या है, कौन सा पेड़ है, हम नहीं देख सकते, है ना। तो इंद्रियां हमारी बहुत लिमिटेड स्कोप है इस, इनका कार्य करने का। सभी इंद्रियों का देख लीजिए, जैसे कान एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी रेंज की बातें सुन सकते हैं, उसके उसके इधर की ज्यादा भी नहीं सुन सकते और कम भी नहीं सुन सकते। तो ऐसे देखिए तो सारी ही इंद्रियां जो है हमारी वो अपूर्ण है, है? पूर्ण सत्य नहीं जान पाती, वो अपने रेंज की बातें देख पाती है। कपटता, हाँ, कपट करते हैं हम, झूठ बोलते हैं, है ना, झूठा व्यवहार करते हैं, कपटता ये हर कोई में है। त्रुटि करना, कोई भी काम करेंगे हम तो वो हंड्रेड परसेंट पूरा अच्छे से नहीं हो सकता, कुछ ना कुछ उसमें त्रुटि रह जाती। इसलिए हम बोलते हैं ना, टू एयर इज ह्यूमन, है ना, एक बड़ी प्रचलित प्रॉवर्ब है। तो त्रुटि करना ये मनुष्य का स्वभाव है, वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ उसमें छूट जाएगा, कमी रह जाएगी। और मोहग्रस्त होना यानी भ्रमित होना, हम लोग भ्रमित हो जाते हैं। तो ये चार दोष जो है ये हर बद्ध जीव में पाए जाते हैं। इन चार दोषों के कारण बद्ध जीव विधि विधान बनाने के लिए अयोग्य होता है, है ना। हम अगर कहे कि हम क्यों वो वाले शास्त्र माने, हम अपने शास्त्र लिखेंगे, तो आप अगर शास्त्र लिखने बैठे तो आप खुद ही इतने अपूर्ण हैं, तो फिर आप योग्य ऐसी बातें कैसे लिख पाओगे, कैसे विधि विधान बना पाओगे, क्योंकि आप चार दोषों से युक्त हो। हाँ, तो लेकिन फिर कौन बना पाएगा? जो इन चार दोषों से मुक्त हो।
तो वो कौन है? वो भगवान है केवल, है ना। तो इन चार दोषों के कारण बद्ध जीव विधि विधान बनाने के लिए अयोग्य होता है। अतएव विधि विधान जिनका उल्लेख शास्त्र में होता है, जो इन दोषों से परे होते हैं, सभी बड़े बड़े महात्माओं, आचार्य तथा महापुरुषों द्वारा बिना किसी परिवर्तन के स्वीकार कर लिए जाते हैं। हाँ, तो बड़े बड़े जो <clears throat> ज्ञानी लोग हो गए हैं वे भी उसमें बिल्कुल बदलाव नहीं करते, जो शास्त्रों में दिया है बिल्कुल उसका अनुपालन करते हैं। फिर हम तो किस झाड़ की मूली, है ना, तो हम तो बहुत ही निचले स्तर के हैं, इसलिए हमको, हम, अ, हकदार नहीं है, हमारी योग्यता नहीं है कि हम <clears throat> अपने विधि विधान बनाएं। हमको शास्त्रों के विधि विधानों का ही अवलंबन करना चाहिए। शास्त्रों के नियमों का पालन किए बिना कोई सिद्धि प्राप्त नहीं कर सकता। अतएव जो शास्त्रों के तात्पर्य को वास्तव में समझता है वह भाग्यशाली माना जाता है। <clears throat> यह भौतिक प्रकृति, सॉरी, यह भौतिक शक्ति प्रकृति के तीन गुणों से बनी है। इसके पूर्व कि भगवान के ज्ञान का मार्ग खुले, मनुष्य को कम से कम सत्वगुण तक ऊपर उठना होता है। दूसरों के लिए यदि उपयुक्त तथा प्रामाणिक गुरु का मार्गदर्शन प्राप्त हो जाता है तो उसका जीवन सफल हो जाता है, क्योंकि गुरु उच्च पद की ओर उन्नति का मार्ग दिखा सकता है। हम्म, तो इस प्रकार गुरु के निर्देशनों से हम अपना आध्यात्मिक मार्ग खोल सकते हैं। तो आज का ये पीपीटी खत्म हुआ। Hare Krishna. किसी को कुछ पूछना है तो पूछिए। Hare Krishna.
Hare Krishna.
Hare Krishna माता जी, Hare Krishna.
Hare Krishna माता जी।
Hare Krishna.
सब
Hare Krishna Hare Krishna.
Hare Krishna माता जी, Hare Krishna.
आसुरी स्वभाव नजर आ रहे हैं अपने आप में, सब आसुरी स्वभाव है।
<laughs> इसलिए तो शुरू में ही मैंने बोला ये सब, ये सारा ज्ञान सेल्फ एग्जामिनेशन के लिए है, दूसरों का एनालिसिस करने ना जाए, है ना।
सभी पहुंचे नहीं। जी माता जी। हाँ।
अपने अंदर की त्रुटियां कितनी सारी है वो हमने ढूंढनी है।
जी Hare.
Hare Krishna जी। किसी को कुछ प्रश्न हो तो पूछे कृपया। हम्म, तो जी माता जी।
Hare Krishna माता जी। माता जी, जो अभी आपने बताया था ना, अ, आसुरी लोगों में अ, पवित्रता, उचित आचरण और सत्य नहीं होता। तो माता जी, पवित्रता के अंदर कौन कौन सी चीजें आती हैं जिसका हमें ध्यान रखना चाहिए?
देखिए जी, अ, सबसे पहले मैं अ, उल्टा जाती हूँ। मैं जो हमारे लिए चार नियामक सिद्धांत बताए हैं, है ना, कौन से कौन से, अ, नशा नहीं करना, मांसाहार नहीं करना, और जुआ नहीं खेलना, और विवाह बाह्य संबंध नहीं रखना।
शानी।
तो ये चारों जो है, ये चार, अ, मतलब धर्म के सिद्धांतों से जुड़े हुए हैं। ये नियामक सिद्धांत जो है धर्म के सिद्धांतों से जुड़े हैं।
जी।
तो जो पवित्रता है वो विवाह बाह्य संबंध रखने से पवित्रता पूरी तरह से नष्ट होती है, ये बताया गया है।
हाँ हाँ, जो जुआ है वो सत्यता निकाल देता है, मांसाहार है वो करुणा निकाल देता है, और जो नशा है वो तप को निकाल देता है, जो भी तपस्या करे वो निकाल देता है।
जी माता जी। हम्म, ओके।
तो ये इस प्रकार से चार नियामक सिद्धांत जो हमने पालन करने ही हैं, वो अगर जो नहीं पालन करता वो धर्म के चार जो प्रमुख पिलर्स माने गए हैं, पिलर्स हैं, है ना, तप, सत्य, करुणा और पवित्रता, ये चारों को नष्ट कर देता है।
हाँ जी।
तो इस प्रकार विवाह बाह्य संबंध का वो है पवित्रता नष्ट करना, परिणाम, पहला परिणाम वो है, है ना।
जी। जी माता जी।
जी, Hare Krishna.
Hare Krishna माता जी।
Hare Krishna. तो अब मैं फिर से बोल रही हूँ, आप सबसे बहुत नम्र विनती है, एक माला जप चालू करे। हम्म अ, प्रभु, सुशील प्रभु, नहीं तो कल हम सवेरे एक माला करवा लेते छह बजे के बाद।
जी माता जी। जी माता जी, एक माला से मतलब आदत तो डलवाइए लोगों की, कभी आदत ही नहीं पड़ी है।
हाँ हाँ, नहीं तो क्योंकि वो सबसे बेसिक है, उसके बिना हम कहीं प्रगति नहीं कर सकते।
जी माता
तो जैसे prabhupada जी अमेरिका गए और इतने अभक्तों को क्या बिल्कुल नश, नशा करने वाले लोगों को, इतने अपवित्र कार्य करने वाले लोगों को उन्होंने इतना पवित्र बनाया, ब्राह्मणों से ऊपर वैष्णव बनाया उन्होंने। हाँ, तो वो पहला माध्यम उनका केवल ये था हरि नाम संकीर्तन। तो इसलिए वो पहली स्टेज है, अगर पहली स्टेज ही कोई भी अपना नहीं रहा है तो फिर तो आगे बढ़ने के बहुत मुश्किल है। इसलिए मैं आप लोगों से बार बार कहती हूँ कि एक माला कम से कम एक माला जब चालू करिए, उससे ही धीरे धीरे आप ऊपर जा सकते हैं। और पाँच सात आठ मिनट लगते हैं, उससे ज्यादा नहीं, कौन सी बड़ी भारी बात है। लेकिन भगवान का नाम लेना, उससे हमारे अंदर की जो शुद्धता आ, मतलब शुद्धता होने लगती है। सारे कलमश धीरे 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 ऐसे निकल जाते हैं, जैसे हम कोई बर्तन को धो रहे, बहुत मैले बर्तन को, उसको धो रहे, पानी से धो रहे, रगड़ रहे, तो कैसे वो धीरे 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 साफ होता है, बिल्कुल वैसा ही हमारा मन भी साफ होने लगता है। हाँ, चेतो दर्पण मार्जनम भव महादावाग्नि निर्वापणम, ऐसा चैतन्य महाप्रभु बोल के गए हैं कि हमारी सारी, हमारे अंदर का मैल जो है वो धीरे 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 शुद्ध करता है, तो वो नाम संकीर्तन है। हाँ, ऐसा बताया है। तो मैं फिर से बार बार बोल रही हूँ आप लोगों को, एक माला जप चालू करिए आप लोग, सभी लोग। तो आप लोग सब लोग करेंगे कल? हाँ, यस,
जी माता जी।
जिसके पास माला ना हो वो पू, पूजा वाली दुकान में तीस चालीस रुपए की माला मिल जाती है, वो ले लीजिए, बेल या नीम की होती है।
हाँ आप, हाँ, कोई भी माला लीजिए।
किसी भी पूजा स्थल से ले सकते हैं, जरूरी नहीं कि तुलसी की माला हो, कोई भी माला।
हम्म हम्म, अभी अभी तुलसी की माला लीजिए ही मत, क्योंकि देखिए तुलसी की माला लेने के पहले हमने कम से कम प्याज लहसुन त्यागना चाहिए।
हाँ जी।
हम्म, जी अ, मोहन प्रभु आप कुछ बोल रहे थे?
हाँ।
मोहन प्रभु जी आपका नेटवर्क नहीं, नेटवर्क सही नहीं, आवाज नहीं आ रही है।
हाँ, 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 हाँ। वीडियो।
अ, और किसी को कुछ पूछना है तो पूछिए। मोहन प्रभु शायद आप हाँ यहाँ बात नहीं कर रहे, दूसरी जगह कहीं बात कर रहे, ऐसा लग रहा मुझे।
माता जी Hare Krishna Hare Krishna.
Hare Krishna जी मोहन प्रभु।
अच्छा, नहीं, नहीं, वो थोड़ा ट्रेन में भी सफर कर तो है इस वक्त ऑन हो गया है।
अच्छा। अच्छा, अ, तो कल से माला चालू करेंगे ना प्रभु?
ठीक है। जी हाँ माता जी करेंगे, आज से ही करेंगे, आज से ही करेंगे।
माला। हाँ, बिल्कुल। आज से ही करिए, वेरी गुड, पक्का से करिएगा। और कौन कौन करेगा? दीपाली माता जी आप करोगे? एक माला जब, ज्यादा नहीं बोल रही हूँ मैं। उमाशंकर प्रभु आप करोगे ना?
Hare Krishna माता जी, मैं ऑलरेडी ग्यारह माला करती हूँ।
अरे बाप रे, वेरी गुड, बहुत अच्छे माता जी, धन्यवाद। बहुत हरी बोल।
हरी बोल, हरी बोल।
Hare Krishna माता जी, Hare Krishna.
जी जी प्रभु, आप करेंगे ना?
नहीं, मैं तो मैं तो करना चाह रहा हूँ, करूंगा।
आज से ही। तो फिर चाहने में और करने में कहाँ <laughs> फर्क है?
ऐसे मैं तो कोशिश कर रहा हूँ, ये मैं <laughs> मैं कल से आप शुरू- ए, करवाना चाहेंगी क्या माता जी? आप शुरुआत करें तो शायद जो नहीं करते वो भी करे, मैं भी कर, मैं तो करना चाह रहा हूँ, चाह ही रहा हूँ, अभी तक शुरू ही नहीं कर पा रहा हूँ, पता नहीं क्यों।
ठीक है।
थोड़ा सा अ, पांच मिनट दो मिनट आप करवाएं ना तो शायद आदत बने।
ठीक है, कल, कल से कर, चलिए अभी करवाते हैं।
माता जी हाँ, मैं भी यही कहने लगी थी कि आज से ही कर देते हैं शुरू,
हाँ। चलिए,
जी,
टाइम है अभी।
जिनके पास माला है सब लोग निकालिए, नहीं है तब भी कोई बात नहीं, उंगलियों पर काउंट करें, है ना। यहाँ के बारह और यहाँ के नौ, तो नाइन, ट्वेल्व नाइन सा हंड्रेड एंड एट वो हो जाएंगे आपके। तो चलिए सब लोग माला निकालिए जिनके पास भी है, और हम सब लोग माला जप करेंगे।
मैं तो उंगली पर ही कर लूंगा।
हाँ हाँ बिल्कुल।
जी जी।
तो बड़े मणि पर क्या बोलना है? जय श्री Krishna चैतन्य प्रभो नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवास आदि गौर भक्त वृंदा। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
जय श्री Krishna चैतन्य प्रभु Nityananda श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा। Hare
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram Ram Ram
Hare Krishna Hare
Hare Ram Hare Ram Ram Ram
Hare Krishna Hare Krishna
Hare Hare Krishna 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 Hare Hare,
Krishna Hare Krishna
Hare Ram Hare Ram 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 Hare
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna
Hare
Hare Krishna Hare Krishna
Krishna Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare
Hare Krishna Hare Krishna
Hare Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Ram Ram Ram
Hare Krishna Hare Krishna
Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram
Hare Krishna Hare Krishna Hare Hare Hare
Hare Hare Hare Hare Ram Hare Ram
Krishna Krishna Hare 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 Ram Hare Ram
Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare
Hare Hare
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram
Hare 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 Ram Hare Ram Ram
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna Hare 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 Ram Hare Ram
Krishna Krishna Ram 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 Hare Hare Hare
Hare Hare Hare
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare
Hare Hare Hare Ram
Hare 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 Ram
Hare
Krishna Hare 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 Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna
Hare Krishna
Krishna
Hare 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 Ram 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 Hare
Ram Ram Hare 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 Krishna Hare
Hare Ram Hare Ram
Ram Ram Ram Hare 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 Krishna
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram
Ram Ram Ram Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Ram Ram Ram
Hare Krishna Hare Krishna Krishna
Hare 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 Ram
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare
Hare Krishna Hare Krishna Hare Ram Hare Ram Ram Hare Krishna Hare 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 Ram
Hare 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 Ram Hare Ram Ram Hare Hare
Hare Krishna Hare Krishna Hare Hare Ram Hare Ram
Hare Ram
Krishna Hare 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 Ram
Hare Krishna Hare Krishna Hare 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 Ram Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna
Hare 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 Hare
Hare Krishna Hare
Hare Krishna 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 Hare Hare
Krishna Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna Hare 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 Ram
Hare Hare Krishna Hare
Hare
Hare Krishna Hare Krishna Hare Hare
Hare Hare Ram Hare Ram Hare
Hare Krishna Hare Krishna Krishna Krishna
Hare Krishna Hare Krishna Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Ram Hare Ram Hare Ram Krishna Hare Krishna
Hare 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 Ram
Hare Krishna Hare
Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare Hare Ram Hare Ram Hare Ram Ram Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna
Hare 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 Ram
Ram Ram Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare Ram
Hare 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 Ram
Hare Krishna
Hare Krishna Hare Krishna
Ram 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 Hare Hare
Hare Hare
Hare Krishna Hare
Krishna Krishna Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna Krishna Krishna
Hare Krishna Hare Krishna
Hare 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 Ram
Krishna Krishna Hare Hare
Hare Krishna Hare Krishna
Hare
Hare Krishna Krishna Krishna
Hare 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 Ram Hare Ram
Hare Hare Krishna
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Ram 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 Hare Krishna Hare
Hare Hare Hare Hare Ram Hare
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare
Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram Hare Krishna Hare Krishna
Ram Hare Hare
Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare Hare Ram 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 Ram
Ram
Hare Krishna Krishna Hare Krishna Krishna
Krishna Ram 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 Hare Hare
Hare Hare Hare Ram
Ram Ram Hare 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 Krishna Hare Krishna
Hare
Krishna Krishna Hare Hare
Hare Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna
Krishna Krishna Hare Hare
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare
Hare Krishna Krishna Hare Hare
Hare
Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare
Hare Hare
Krishna
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare Ram Hare Ram
Hare Hare Ram Hare Hare
Krishna Hare Hare
Hare
Hare Krishna Hare Krishna Hare Ram Hare Krishna Krishna Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna Krishna
Hare Hare Ram Hare Hare Hare
Hare
Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Ram Hare Ram Ram Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna
Hare Hare Hare
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare
Hare Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Ram Hare Ram Hare Ram Ram Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram Ram Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare
Krishna Krishna Hare Hare Ram
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Krishna Hare Krishna Krishna Krishna
Hare Krishna
Hare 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 Ram Hare Ram
Hare Krishna Hare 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 Ram
Hare Ram Hare Ram
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare
Hare Hare Hare Ram Hare Ram
Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Ram Hare Ram
Hare Hare Ram Hare Hare Hare
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram
Hare Krishna Hare Hare Hare
Hare Krishna Hare Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Ram Hare Ram Hare Ram Ram Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare
Krishna Krishna Krishna
Hare Ram Hare Ram
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram Hare Ram Ram Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Ram Hare Ram Ram Ram.
Hare Hare Ram Hare Ram Ram Ram.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram Hare Ram Hare Hare.
Hare
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Ram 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 Hare Hare.
चलिए एक माला तो हो गई हमारी।
Hare Krishna
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram Ram Hare Krishna Hare Krishna
Hare Krishna. हाँ चलिए तो हमारा
हाँ।
Hare Krishna
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram Ram
Krishna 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 Hare Hare
चलिए तो आज का अ, हो गई है एक माला।
राम राम Hare Hare.
Hare Krishna माता जी।
हो गई।
जी माता जी Hare Krishna माता जी।
Hare Krishna. Hare Krishna.
Hare Krishna. कितना आनंद आया ग्रुप में करने का। इसको कहते हैं संकीर्तन, संकीर्तन यज्ञ।
बहुत बहुत अच्छा। हम्म। <laughs> तो सभी लोग अ, हम कल से अ, शुरुआत में ही एक माला कर लेंगे।
Hare Krishna.
हम्म तो सब लोग ज्वाइन करिएगा।
जी माता जी।
ठीक है, चलिए तो आज का सत्र यही खत्म करते हैं।
कितने कित, कितना कित, कितने बजे से स्टार्ट करेंगे माला माता जी?
माला हम ठीक छह बजे स्टार्ट करेंगे।
थैंक यू माता जी। Hare Krishna.
हम्म चलिए। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय, श्रीला prabhupada की जय।
जय।
की
Hare Krishna.
जय।
जय जय Hare Krishna
Hare Krishna माता जी।
अपने अपने Guru महाराज जी की जय।
जय।
Hare
दंडवत प्रणाम माता जी।
दंडवत प्रणाम प्रभु। Hare Krishna.
Hare
Krishna Hare Krishna.
माता।